Congress नेता Rahul Gandhi की लोकसभा सदस्यता रद्द होने के बाद Congress पार्टी का राजनीतिक भविष्य घुटनों पर रेंगता दिख रहा है, लेकिन Rahul Gandhi कह रहे हैं कि वो माफी नहीं मांगेंगे। वैसे अब माफी मांगकर के फायदा भी क्या है जब कोर्ट दो साल की सजा सुना चुका है। Rahul Gandhi की लोकसभा सदस्यता रद्द होने के बाद Congress पार्टी में हड़कंप मचा हुआ है। दिल्ली से लेकर के वायनाड तक जुबानी जंग तेज हो चुकी है। इस जुबानी जंग के बीच Rahul Gandhi की सदस्यता को लेकर सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ी खबर आ रही है। दरअसल Rahul Gandhi के कौन से शुभ चिंतक सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं और Rahul Gandhi को क्या कोई राहत के आसार दिख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, या फिर उनका राजनीतिक भविष्य गर्त में जाना तय है। इस रिपोर्ट में हम इसका विश्लेषण करेंगे। आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। Congress नेता Rahul Gandhi के मोदी सरनेम केस में दो साल की सजा सुनाए जाने के बाद शुक्रवार को स्पीकर ओम बिरला ने उनकी संसदीय सदस्यता को रद्द कर दिया था। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत स्पीकर ने यह कार्रवाई की थी। अब दोष साबित होने के बाद किसी जनप्रतिनिधि के ऑटोमेटिक डिस्क्वालिफिकेशन के प्रावधान को खत्म करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर कर दी गई है। इसमें सेक्शन आठ तीन की संवैधानिकता को चुनौती दी गई है। पीआईएल में कहा गया है कि चुने हुए प्रतिनिधि, सांसद या और विधायक को सजा का ऐलान होते ही उनका जनप्रतिनिधित्व यानी कि सदन की सदस्यता के लिए अयोग्य हो जाना पूरी तरीके से असंवैधानिक है। याचिका में कहा गया है कि अधिनियम के चैप्टर तीन के तहत अयोग्यता पर विचार करते समय आरोपी के नेचर, गंभीरता, भूमिका जैसे कारकों की जांच की जानी चाहिए। सामाजिक कार्यकर्ता आभा मुरलीधरन ने अपनी याचिका में कहा कि धारा आठ तीन अयोग्यता के नाम पर विभिन्न राजनीतिक दलों द्वारा चलाए जाने वाले झूठे राजनीतिक एजेंडे के लिए एक मंच को बढ़ावा दे रही है, इसलिए ये धारा राजनीतिक के हित के लिए जनप्रतिनिधि के लोकतांत्रिक ढांचे पर सीधे तौर पर हमला कर रही है, जिससे देश की चुनावी व्यवस्था में भी अशांति पैदा हो सकती है। इस कानून की धारा आठ तीन में लिखा है कि अगर किसी सांसद या फिर विधायक को दो साल या उससे ज्यादा की सजा होती है तो तत्काल उसकी सदस्यता चली जाती है और अगले छह साल तक चुनाव लड़ने पर भी रोक लग जाती है। याचिका में कहा गया है कि लिली थॉमस मामले में आए फैसले का राजनीतिक दलों में व्यक्तिगत प्रतिशोध के लिए खुले तौर पर दुरुपयोग किया जा रहा है। उन्नीस सौ इक्यावन में जनप्रतिनिधि कानून आया था। इस कानून की धारा आठ में लिखा है कि अगर किसी सांसद या विधायक को आपराधिक मामले में दोषी ठहराया जाता है तो जिस दिन उसे दोषी ठहराया जाएगा तब से लेकर के अगले छह साल तक वो चुनाव नहीं लड़ सकेगा।
धारा आठ एक में उन अपराधों का भी जिक्र है जिसके तहत दोषी ठहराए जाने पर चुनाव लड़ने पर रोक लग जाती है। इसके तहत दो समुदाय के बीच में घृणा बढ़ाना, भ्रष्टाचार, दुष्कर्म जैसे अपराधों में दोषी ठहराए जाने पर चुनाव नहीं लड़ सकते। हालांकि इसमें मानहानि का जिक्र नहीं है। पिछले साल समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान की विधायकी चली गई थी क्योंकि उन्हें हेट स्पीच के मामले में दोषी ठहराया गया था। इस कानून की धारा आठ तीन में लिखा है कि अगर किसी सांसद या विधायक को दो साल या उससे ज्यादा की सजा होती है तो तत्काल उसकी सदस्यता चली जाती है और अगले छह साल तक चुनाव लड़ने पर भी रोक लगा दी जाती है। साल दो हज़ार पाँच में केरल के वकील लिली थॉमस और लोक प्रहरी नाम के एनजीओ के महासचिव एस एन शुक्ला ने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की थी। इस याचिका में जनप्रतिनिधि कानून की धारा आठ चार को असंवैधानिक घोषित करने की मांग की गई थी। उन्होंने दलील की थी कि यह धारा दोषी सांसदों विधायकों की सदस्यता को बचाती है, क्योंकि इसके तहत अगर ऊपरी अदालत में मामला लंबित है तो फिर उन्हें अयोग्य करार नहीं दिया जा सकता। इस याचिका में उन्होंने संविधान के अनुच्छेद एक सौ दो एक और एक सौ इक्यानवे एक का भी हवाला दिया है। अनुच्छेद एक सौ दो एक में सांसद और अनुच्छेद एक सौ इक्यावन एक में विधानसभा या विधान परिषद को अयोग्य ठहराने का प्रावधान है। दस जुलाई दो हज़ार दस को सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस ए के पटनायक और जस्टिस एस जे मुखोपाध्याय की बेंच ने इस पर फैसला सुनाया था। कोर्ट ने कहा था कि केंद्र के पास में धारा आठ चार को लागू करने का अधिकार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अगर किसी मौजूदा सांसद या फिर विधायक को दोषी ठहराया जाता है तो जनप्रतिनिधि कानून की धारा आठ एक, आठ दो और आठ तीन के तहत वो अयोग्य अपने आप करार दे दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर के Rahul Gandhi के जो शुभचिंतक हैं, अब वो जमीनी तौर पर तो आंदोलन करते दिखाई ही दे रहे हैं, बल्कि सुप्रीम कोर्ट में भी जनहित याचिकाएं दायर करके सीधे तौर पर उस प्रावधान को असंवैधानिक बता रहे हैं जिसके तहत Rahul Gandhi के खिलाफ में जो स्पीकर हैं, दरअसल लोकसभा के ओम बिरला, उनकी तरफ से यह फैसला सुनाया गया कि Rahul Gandhi की जो सदस्यता है उसको फौरन रद्द कर दिया जाता है और इसके तहत Rahul Gandhi छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकते। यानी कि अगर हम इसको ओवरऑल कंपाइल करें तो दो साल की सजा और छह साल का जो बैन लगता है, यानी कि आठ साल तक Rahul Gandhi चुनाव नहीं लड़ सकते। इसके बाद में अब तमाम जो Rahul Gandhi के शुभचिंतक हैं वो सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर करते हुए दिखाई दे रहे हैं और उस प्रावधान को दरअसल असंवैधानिक बता रहे हैं। Rahul Gandhi की सदस्यता को अयोग्य ठहराए जाने के बाद में लगातार दिल्ली से लेकर के वायनाड तक जो राजनीति का सिलसिला है वो अब गर्माता चला जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी और Congress पार्टी के बीच में जुबानी जंग तेज होती चली जा रही है। Rahul Gandhi के खिलाफ में हुई ओम बिरला की तरफ से यह कार्रवाई Congress पार्टी इसको दरअसल पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत Rahul Gandhi का पॉलिटिकल विच हंट बता रही है, इसे स्क्रिप्टेड करार दे रही है। Congress पार्टी के तमाम नेताओं का यह मानना है कि भारतीय जनता पार्टी लंबे समय से Rahul Gandhi के खिलाफ में षड्यंत्र रच रही थी, Rahul Gandhi के खिलाफ में बाकायदा एक स्क्रिप्ट तैयार की जा रही थी और साल 2024 से Rahul Gandhi को कैसे अछूता रखा जाए, इसकी वजह से उन्हें दरअसल दर, अपने रास्ते से साफ करने का कहीं ना कहीं खाका तैयार किया जा रहा था और वही अब दरअसल सामने आया है Rahul Gandhi की सदस्यता को अयोग्य ठहराने के लिए। एक तरफ जहां Congress पार्टी ये कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी की मंशा ठीक नहीं है, भारतीय जनता पार्टी ने एक साजिश के तहत Rahul Gandhi की सदस्यता को अयोग्य करार दिलवाया है, तो फिर Rahul Gandhi को जब डिफेमेशन सूट फाइल किया जा रहा था, जब मानहानि का मुकदमा दर्ज किया जा रहा था, तो उस समय माफी मांगने का भी ऑप्शन दिया गया था, तो Rahul Gandhi ने माफी क्यों नहीं मांग ली? जब Congress पार्टी को यह लग रहा है कि इस तरीके की दरअसल साजिश रची जा रही थी Rahul Gandhi के खिलाफ में, तो Rahul Gandhi ने माफी क्यों नहीं मांगी? मसलन Rahul Gandhi तो अभी भी ये बोल रहे हैं कि वो माफी नहीं मांगेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। तो फिर अब जब surat court ने दो साल की उन्हें सजा सुना दी है तो अब उनके माफी मांगने से भी कोई फायदा नहीं है। तो जाहिर तौर पर उनकी तरफ से यही स्टेटमेंट दिए जाएंगे कि कुछ भी हो जाए माफी नहीं मांगेंगे। लेकिन Rahul Gandhi की सदस्यता छीन लिए जाने के बाद में Congress पार्टी में बुरी तरीके से हड़कंप मचा हुआ है और विपक्ष बहुत ही ज्यादा कहीं ना कहीं बौखलाया हुआ दिखाई दे रहा है कि अरे ये क्या हो गया, Rahul Gandhi का तो 2024 के चुनाव से भाजपा ने पत्ता ही काट दिया, यानी कि चुनाव लड़ने से पहले ही Rahul Gandhi पूरी तरीके से धराशाही हो गए। मसलन जो सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल की गई है और जिस प्रावधान के तहत Rahul Gandhi की सदस्यता को अयोग्य ठहराया गया है, उस प्रावधान को ही असंवैधानिक करार दिए जाने को लेकर के सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगाई गई है। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट इस पर सुनवाई करता है, जैसे उनकी तरफ से कोई वर्डिक्ट सामने आता है, मैं तुरंत आपके बीच में लेकर के हाजिर हो जाऊंगा। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, साइड बने बेल आइकन को प्रेस करना होगा, ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।